नमस्कार साथियों, Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं आपका साथी कपिल तिवारी आज आपके सामने 4 सितंबर 2023 Sujas bulletin लेकर प्रस्तुत हूँ। साथियों, आपको ही पता है कि राजस्थान सरकार की योजनाएं व राजस्थान सरकार जो कार्य करती है उनका प्रकाशन Sujas bulletin के माध्यम से होता है। राजस्थान की जितनी भी प्रतियोगिता परीक्षाएं होती है, सबसे ज़्यादा अगर करंट अफेयर्स पूछा जाता है, Rajasthan Current Affairs, जिसमें सरकार की योजनाएं आती हैं या सरकार ने कौन से कार्य किए हैं, वो सबसे ज़्यादा Sujas bulletin के माध्यम से पूछे जाते हैं। आपको सबसे ज़्यादा क्वेश्चन Sujas bulletin से देखने को मिलेंगे, इसलिए यह सेशन साथियों आपके लिए काफ़ी उपयोगी रहता है। मैंने अगस्त के जितने भी सेशन करवाए हैं वो आप प्ले लिस्ट पर जाकर देख सकते हैं। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर प्ले लिस्ट बना दी गई है। आज हम बात करेंगे 4 सितंबर 2023 Sujas bulletin में सबसे पहले इसकी मुख्य हेडलाइंस देखेंगे और उसके बाद है हमने हम इस पर विस्तृत चर्चा करेंगे। साथियों, यह सेशन आपको कैसा लग रहा है इसका सुझाव भी आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। अच्छा लग रहा है तो इस सेशन को लाइक व शेयर कीजिएगा। आपको इसमें जो सेशन आप डेली ले रहे हैं उससे क्या फ़ायदा हो रहा है उसकी भी आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से हमें जानकारी दे सकते हैं। बढ़ेंगे साथियों आगे, दे रखा है 4 सितंबर 2023 मुख्य हेडलाइंस पर बात करें। गंगापुर सिटी में मुख्यमंत्री का जो समारोह था उसमें कहा मुख्यमंत्री ने फिर से भारत सरकार से पूर्वी राजस्थान नहर के लिए राष्ट्रीय परियोजना का दर्जा मांगा। इसके अलावा आम लोगों के सुझाव से विजन डॉक्यूमेंट तैयार होगा, ये स्टेटमेंट रहा। इसके अलावा जोधपुर ग्रामीण बनाड़ सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र अब सैटेलाइट चिकित्सालय में क्रमोन्नत होगा। ग्राम सहकार ग्राम सेवा सहकारी समितियों में पेट्रोल पंप खुलेंगे। इसके अलावा मुख्यमंत्री जी का एक ट्वीट है, उस पर भी अपने बात करेंगे। 18 जिलों में 131 विद्यालय महात्मा अंग्रेजी माध्यम में परिवर्तित होंगे। इसके अलावा राज्य में एमएनएसटी योजना की अवधि है जो 31 दिसंबर तक बढ़ा दी गई है। इसके अलावा मुख्यमंत्री की मंजूरी है दे दी है उन्होंने, देवनारायण बालक आवासीय विद्यालय शुरू होगा शाहपुरा में। ये इसकी मुख्य हेडलाइन थी साथियों। इसके अलावा जयपुर का रविंद्र मंच मल्टीकल्चर सेंटर के रूप में विकसित होगा, इसकी पहले भी घोषणा की थी, उस पर अपने बात की थी। प्रदेशों में खेलों का सकारात्मक माहौल बना है, ये सब मुख्यमंत्री जी के स्टेटमेंट हैं और ये इंपॉर्टेंट रहते हैं। अगर मुख्यमंत्री जी को स्टेटमेंट देते हैं साथियों तो वहां से प्रश्न बन सकता है। अब अपने जो मुख्य हेडलाइंस थी, गंगापुर सिटी में एक प्रोग्राम में जो राजीव गांधी ग्रामीण व शहरी ओलंपिक जिला स्तरीय चल रहे हैं उनमें मुख्यमंत्री जी गए थे और उन, वहां पे उन्होंने स्टेटमेंट दिया। मुख्यमंत्री ने फिर से भारत सरकार से पूर्वी राजस्थान नहर के लिए राष्ट्रीय परियोजना का दर्जा मांगा है। ये स्टेटमेंट है जो मुख्यमंत्री जी ने दिया। अब इस पर अपने बात करते हैं।
इसके अलावा इसमें जो विजन 2030 था उस पर भी मुख्यमंत्री जी ने स्टेटमेंट दिया, उस पर अपने बात करेंगे। मुख्यमंत्री श्री गहलोत ने कहा कि राज्य सरकार वर्ष 2030 तक राजस्थान को सभी क्षेत्रों में देश का अग्रणीय प्रदेश बनाने के लिए मिशन 2030 का विजन पर काम कर रही है और उसमें राज्य के एक करोड़ से अधिक लोगों का जो सुझाव लिए जा रहे हैं और इसके बाद ही जो सुझाव के बाद ही विजन डॉक्यूमेंट है जो जारी किया जाएगा। यानी प्रदेश के एक करोड़ एक करोड़ लोगों से जो सुझाव लिए जा रहे हैं उसके बाद ही मिशन 2030 का विजन डॉक्यूमेंट है जो जारी किया जाएगा। गहलोत ने कहा कि राज्य सरकार की जन कल्याणकारी योजना से आज हर तरफ चर्चा हो रही है, यानी जो प्रदेश सरकार की योजनाएं हैं जन कल्याणकारी उनकी चर्चा है जो चारों ओर हो रही है। इसके अलावा स्वास्थ्य, जिसमें कौन कौन से बताया, स्वास्थ्य का अधिकार बताया, पुरानी पेंशन, न्यूनतम आय गारंटी कानून जैसे निर्णयों से राजस्थान देश में मॉडल स्टेट बनकर उभरा है। ये स्टेटमेंट रहा। हमने स्वास्थ्य, चिकित्सा, विद्युत, स्वास्थ्य, पानी, विद्युत, चिकित्सा, सड़क सहित हर क्षेत्र में है जो कार्य किया है जिससे लोगों को फायदा हुआ है। ये मुख्यमंत्री जी का स्टेटमेंट था। मुख्यमंत्री सोमवार को गंगापुर सिटी में आयोजित राजीव गांधी ग्रामीण व शहरी ओलंपिक खेल प्रतियोगिता का अवलोकन करने के लिए पहुंचे थे और वहां पर उन्होंने जो स्टेटमेंट दिए उनका ये विवरण है साथियों। आगे देखेंगे कौन सी महत्वपूर्ण है। इसके अलावा मुख्यमंत्री ने फिर से भारत सरकार से पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना को राष्ट्रीय परियोजना दर्जा परियोजना का दर्जा देने की है जो मांग की है। उन्होंने कहा कि यह परियोजना राज्य के पूर्वी हिस्से में आम लोगों तथा किसानों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। इससे राजस्थान के एक बड़े क्षेत्र में पेयजल और सिंचाई के लिए पर्याप्त जल की आपूर्ति हो सकेगी। राज्य सरकार इसे राष्ट्रीय परियोजना का दर्जा देने के लिए केंद्र सरकार से लगातार मांग कर रही है। केंद्र सरकार को सकारात्मक रुख अपनाते हुए ईआरसीपी को जल्द ही राष्ट्रीय परियोजना घोषित किया जाना चाहिए। यानी जो पूर्वी नहर परियोजना है उसके लिए मुख्यमंत्री ने कहा कि हम जो केंद्र सरकार है उससे बात कर रहे हैं कि इसको राष्ट्रीय परियोजना का दर्जा दे, जिससे इस क्षेत्र, इस पूरी क्षेत्र में आने वाले लोगों को इससे फायदा हो और किसानों को भी फायदा हो और पेयजल की आपूर्ति भी अच्छी तरीके से हो सके। ये मुख्यमंत्री जी ने जो केंद्र सरकार से अपील की उसका स्टेटमेंट था साथियों। इसके अलावा विद्युत आपूर्ति के लिए पर्याप्त कदम उठाए। ये इसमें मुख्यमंत्री ने कहा है कि पूरे राजस्थान में सुचारू विद्युत आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए राज्य सरकार है जो लगातार कार्य कर रही है। कोयले की कमी तथा अगस्त माह में बारिश कम होने से बिजली की मांग बढ़ने के कारण अल्पकालीन समस्याएं उत्पन्न हुई है। यानी अब की बार अगस्त महीने में बारिश कम हुई और कोयले की मांग बढ़ने के कारण है जो थोड़े समय के लिए बिजली का संकट उत्पन्न हुआ है, उस पर राजस्थान सरकार है जो लगातार कार्य कर रही है, जिसे दूर करने के लिए पर्याप्त कदम उठाए गए हैं। जल्द ही पर्याप्त विद्युत आपूर्ति उपलब्ध हो जाएगी। यानी जो कमी हो रही है बिजली की, इसको पूर्ति करने के लिए कदम उठाए गए हैं और उसका परिणाम हमको जल्द ही देखने को मिलेगा कि सुचारू रूप से विद्युत की आपूर्ति हो जाएगी। इसके अलावा विधायक श्री रामकेश मीणा ने गहलोत जी का आभार व्यक्त करते हुए कहा कि गंगापुर सिटी को जिला बनाने की मांग चौहत्तर वर्ष पुरानी थी और मुख्यमंत्री ने इस मांग को पूरा किया। इसके अलावा मुख्यमंत्री ने स्थानीय लोगों की मांग पर बालघाट उप तहसील को तहसील बनाने की भी घोषणा की, यानी स्थानीय लोगों की मांग पर बालघाट जो उप तहसील तो उसको तहसील बनाने की है घोषणा मुख्यमंत्री ने की। श्री गहलोत ने जिला स्तरीय जिला स्तरीय राजीव गांधी ग्रामीण व शहरी ओलंपिक खेलों के तहत रस्साकशी तथा कबड्डी के फाइनल मुकाबलों का अवलोकन किया एवं खिलाड़ियों का है जो उत्साहवर्धन किया। इसके अलावा गहलोत जी ने गांधी दर्शन गैलरी जो गैलरी है उसका अवलोकन किया। इस दौरान सार्वजनिक निर्माण मंत्री श्री भजनलाल जाटव, विधायक श्री पी आर मीना, श्रीमती इंदिरा मीना, श्री लाखन सिंह मीना जनप्रतिनिधि मौजूद रहे। ये जो दर्शन गैलरी है गांधी जी का उसका अवलोकन है जो मुख्यमंत्री ने किया, उसका भी फोटो इसमें डाल रखा है साथियों। तो यही है कि आम लोगों के सुझाव से विजन डॉक्यूमेंट 2030 है जो जारी किया जाएगा, यानी सुझाव लेंगे उसके बाद उसको जारी किया जाएगा। ये लगातार अपने देखें Sujas bulletin में यही चल रहा है। इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट था कि जो साथियों पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना है उसके लिए मुख्यमंत्री ने राष्ट्रीय दर्जा परियोजना, राष्ट्रीय परियोजना का दर्जा देने के लिए जो केंद्र सरकार से आग्रह किया है कि आप इस पर जल्द ही सकारात्मक फैसला लीजिए। ये इंपॉर्टेंट था। और विद्युत आपूर्ति के लिए जो पर्याप्त कदम उठाए जा रहे हैं उस पर अपने बात की। अब आगे बढ़ेंगे। अब साथियों दे रखा है कि जोधपुर ग्रामीण नाडा सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र अब सैटेलाइट चिकित्सालय में क्रमोन्नत होगा। मुख्यमंत्री गहलोत ने प्रदेश के तीन जिलों में स्वास्थ्य केंद्रों को क्रमोन्नत करने की है जो मंजूरी दे दी है। जोधपुर ग्रामीण की मंडोर पंचायत समिति का सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र बर्नार्ड सैटेलाइट चिकित्सालय में कन्वर्ट होगा। यहाँ बेड क्षमता तीस से बढ़ाकर जो है पचास की जाएगी। इसके अलावा बाड़मेर जिले की पंचायत समिति फांगलिया स्थित प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में क्रमोन्नत किया जाएगा। यानी बाड़मेर जिले की पंचायत समिति है फागलिया स्थित प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र है उसको क्रमोन्नत किया जाएगा। इसी प्रकार प्रतापगढ़ जिले की पंचायत समिति गंगरार का सेमलिया चौराहा और भैंसरोडगढ़ का आगरा उप स्वास्थ्य केंद्र अब प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में क्रमोन्नत होंगे। इसमें यह बताया गया है गहलोत के निर्णय से स्वास्थ्य ढांचा मजबूत होगा, आमजन को स्थानीय स्तर पर ही चिकित्सा की सुविधा मिल पाएगी, इसमें यह बताया गया है। बाड़मेर फागलिया पीएचसी सीएचएससी में क्रमोन्नत होगी। चित्तौड़गढ़ दो स्वास्थ्य केंद्र हैं जो पीएचसी में क्रमोन्नत होंगे, ये इसमें स्टेटमेंट दे रखा था। अब है जो मुख्यमंत्री जी का ट्वीट है उस पर अपने बात करते हैं। राजस्थान लगे कुछ अपना सा कोविड के बाद से ही प्रदेश सरकार के प्रयास से राजस्थान पर्यटन नई ऊंचाइयों को छू रहा है। आपने बात की थी, जितने भी सूजस पड़े थे सरकार लगातार है जो साथियों पर्यटन को बढ़ावा दे रही है। जहां एक और उदयपुर को विश्व की दूसरी पसंदीदा जगह का खिताब मिला है, वहीं वर्ष 2022 में कुल दस पॉइंट सतासी करोड़ पर्यटकों का आगमन जो 2021 से तीन उनचालीस पॉइंट चालीस प्रतिशत है जो ज़्यादा रहा। इसके अलावा राजस्थान ने वर्ष 2022 में देशी विदेशी पर्यटकों के आगमन के मामले में 2021 से चार पायदान ऊपर जाते हुए सातवां स्थान है जो प्राप्त किया है। हम गर्व से कह सकते हैं कि रंग की भूमि अतिथि देव भव का साकार रूप दे रही है, यानी जो अतिथि देव भव है, राजस्थान की परंपरा है कि अतिथियों का सम्मान किया जाता है, वो अब साकार हो रहा है। यानी जो पर्यटन के क्षेत्र में विकसित हुआ है राजस्थान, उसके ऊपर है जो मुख्यमंत्री जी ने ट्वीट के माध्यम से बताया है कि हम उदयपुर है जो विश्व का दूसरा पसंदीदा जगह बने हैं। इसके अलावा कुल जो दस पॉइंट दो हज़ार बाईस में दस पॉइंट सतासी करोड़ का पर्यटन का आगमन हुआ था, 2019 में 2021 में वो उनचालीस पॉइंट चालीस प्रतिशत ज़्यादा है। इसी प्रकार 2022 में विदेशी पर्यटकों के आगमन के मामले में 2021 से चार पायदान ऊपर जाते हुए सातवां स्थान है जो प्राप्त किया है। इसके अलावा साथियों दे रखा है कि ग्राम सेवा सहकारी समितियों में अब पेट्रोल पंप खुलेंगे, इसके लिए जो आवेदन है सत्ताईस सितंबर तक आप कर सकते हैं। प्रदेश की ग्राम सेवा सहकारी समितियों में पेट्रोल पंप खोले जा सकेंगे, इसके लिए पेट्रोलियम मंत्रालय ने नियमों में संशोधन किया है। सहकारिता विभाग के रजिस्ट्रार श्री मेघराज सिंह रुत्तन ने बताया कि उत्सुक ग्राम सेवा सहकारी समिति डीलरशिप के लिए सत्ताईस सितंबर तक पोर्टल के माध्यम से जो आवेदन कर सकते हैं। राजस्थान में अब ग्राम सेवा सहकारी समिति, पेट्रोल पंप, गैस एजेंसी, जन औषधि केंद्र, हवाई टिकट, बीमा आदि विभिन्न प्रकार के व्यवसाय कर सकेगी। सभी पैक्स के कंप्यूटराइजेशन के लिए राज्य सरकार के सहयोग से हार्डवेयर डिजिटलाइजेशन तथा सिस्टम इंटीग्रेटर सुविधा उपलब्ध है जो करवाई जा रही है, यानी सरकार ये सुविधा दे रही है। यह था साथियों जो ग्राम सेवा सहकारी समितियों में पेट्रोल पंप खुलेंगे उसकी जानकारी। आगे बढ़ेंगे, आगे दे रखा है साथियों 18 जिलों में 131 विद्यालय महात्मा गांधी अंग्रेजी माध्यम में परिवर्तित होंगे। यानी जो मुख्यमंत्री ने कहा था कि हमारा लक्ष्य है कि गांव कस्बों ढाणी में जो भी विद्यालय विद्यार्थी हैं जो अंग्रेजी माध्यम में नहीं पढ़ पाते उनके लिए सुविधा की जा रही है कि हमारा प्रयास है कि प्रत्येक गांव में या शहर जिसके आसपास लगता है उसमें कम से कम एक जो अंग्रेजी महात्मा गांधी विद्यालय होना चाहिए। उसी क्रम में 18 जिलों में 131 विद्यालय हैं, उनको अब महात्मा गांधी अंग्रेजी माध्यम में है जो परिवर्तित किया जा रहा है। राज्य सरकार प्रदेश के राजकीय विद्यालय में अंग्रेजी शिक्षा को सुदृढ़ करने के लिए महत्वपूर्ण निर्णय ले रही है। इसी क्रम में मुख्यमंत्री श्री गहलोत ने 18 जिलों में विविध श्रेणी के 131 राजकीय विद्यालयों को महात्मा गांधी राजकीय अंग्रेजी माध्यम में रूपांतरित करने की स्वीकृति है जो प्रदान कर दी है। प्राथमिक स्तर के बयालीस, उच्च प्राथमिक स्तर के छप्पन एवं उच्च माध्यमिक स्तर के तियालीस, माफ कीजिए तैंतीस विद्यालयों को अंग्रेजी माध्यम में बदला जाएगा। इनमें आठ बालिकाएं बालिका विद्यालय भी शामिल है। यानी प्राथमिक स्तर के साथियों हैं बयालीस, प्राथमिक स्तर के हैं बयालीस, उच्च प्राथमिक स्तर के हो गए छप्पन और उच्च माध्यमिक स्तर के हो गए तैतीस और इनमें से है जो बालिका विद्यालय भी हैं, उनकी संख्या रहेगी आठ। यानी राजस्थान सरकार का टारगेट है कि जो अंग्रेजी माध्यम है उसको सुदृढ़ किया जाए। प्रदेश के जो विद्यार्थी हैं, जो ग्रामीण स्तर पर हैं, उन्हें भी अंग्रेजी की शिक्षा बढ़िया तरीके से मिल सके। साथियों, राज्य बजट 2023-24 में प्रदेश में महात्मा गांधी राजकीय अंग्रेजी माध्यम विद्यालय संचालित करने की घोषणा की गई थी। इसमें कहा गया था कि सरकार इस पर कार्य करेगी। इससे पूर्व राज्य में छत्तीस सौ दो राजकीय अंग्रेजी महात्मा गांधी अंग्रेजी माध्यम में रूपांतरित किए गए थे। इनमें लगभग 6.25 लाख बच्चे हैं जो अध्ययन करें, यानी 6.25 लाख बच्चों को महात्मा गांधी अंग्रेजी विद्यालय की सुविधा है जो अभी मिल रही है। साथियों, नए महात्मा गांधी विद्यालय जयपुर में सताईस हैं, अलवर में पंद्रह, बारह में तेरह, जोधपुर में बारह, बाड़मेर में दस है। इसी प्रकार बताया गया चूरू में एक है, चित्तौड़ में एक है, राजसमंद में भी एक है, यानी जालोर दो है, कोटा एक है, अजमेर तीन, भरतपुर पांच, नागौर पांच और डूंगरपुर छह। इनकी संख्या इस प्रकार बताई गई है। राज्य में एमएनएसटी योजना की अवधि है जो इकतीस दिसंबर तक बढ़ी। इस पर बात करते हैं। राजस्थान सरकार के राजस्व बकाये के पुराने प्रकरणों को शीघ्र समाधान एवं हितधारकों को राहत देने के लिए एमएनएसटी योजना की समय अवधि है जो बढ़ा दी गई है। अब इकतीस दिसंबर 2023 तक बकाया राशि जमा करने पर नियमानुसार ब्याज और पेनल्टी में छूट है जो मिलती रहेगी। इससे राज्य सरकार के राजस्व में भी वृद्धि होगी। मुख्यमंत्री श्री गहलोत ने सभी हितधारकों हितों के दृष्टिगत एमएनएसटी स्कीम की अवधि बढ़ाने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। एमएनएसटी योजना के तहत बकाया राशि के भुगतान में ब्याज व जो भी छूट है वो दी जा रही है। जीएसटी, एमएनएसटी और जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग की एमएनएसटी योजना की अवधि इकतीस मार्च को समाप्त हो चुकी है। अन्य योजनाओं की अवधि है जो तीस सितंबर को पूरी हो जाएगी। ब्याज और पेनल्टी में छूट रहेगी, यानी राज्य में एमएनएसटी योजना की अवधि है उसको इकतीस दिसंबर तक साथियों बढ़ा दिया गया है। इसके अलावा साथियों एक दे रखा है, मुख्यमंत्री जी ने मंजूरी दी है, उस पर बात करते हैं। शाहपुरा से ये न्यूज है, देवनारायण बालक आवासीय विद्यालय शुरू होगा। शाहपुरा जिले में नवनिर्मित देवनारायण बालक आवासीय विद्यालय का संचालन अब शुरू होगा। मुख्यमंत्री ने इसकी स्वीकृति है जो दे दी है। इस विद्यालय की आवासीय क्षमता 280 होगी, यानी जो आवासीय क्षमता है उसकी बताया गया 280 होगी। कक्षा 6 से 12 तक बच्चे इसमें पढ़ सकेंगे, यानी कक्षा 6 से 12 तक के बच्चे हैं इसमें पढ़ सकेंगे। विद्यालय संचालन के लिए 23 शैक्षणिक एवं गैर शैक्षणिक पदों का सृजन भी किया जाएगा, यानी विद्यालय संचालन के लिए जो 23 शैक्षणिक व गैर शैक्षणिक पदों का इसके लिए सर्जन किया जाएगा। इसके अलावा जालौर से भी न्यूज दे रखी है, इसमें चितलवाना में 0.8 हेक्टेयर भूमि पर 2.80 करोड़ रुपए की देव रुपए की लागत से देवनारायण छात्रावास है जो बनेगा। साथियों, आगे राजीव गांधी ग्रामीण व शहरी जो ओलंपिक है उनका फोटो दिखा रखा है, जिला स्तरीय चल रहे हैं। इसके अलावा प्रदेश में खेलों का सकारात्मक माहौल बना है, उस पर अपने बात करते हैं। मुख्यमंत्री श्री गहलोत ने कहा कि वर्ष 2030 तक राजस्थान को खेल सहित क्षेत्रों में देश का प्रथम राज्य बनाना हमारा टारगेट है। गहलोत ने रविवार को जोधपुर के उम्मेद स्टेडियम में राजीव गांधी ग्रामीण व शहरी ओलंपिक प्रतियोगिता का अवलोकन के दौरान यह बात कही कि पिछले साल राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेलों में करीब 30 लाख खिलाड़ियों ने पंजीयन करवाया था, जिनमें 10 लाख महिलाएं शामिल थी। इस बार इसमें बताया गया कि शहरी व ग्रामीण ओलंपिक खेलों में लगभग अट्ठावन पॉइंट पाँच लाख लोगों ने इसमें पंजीयन कराया, जिसमें 25 लाख है महिलाएं हैं। राजीव गांधी ग्रामीण एवं शहरी ओलंपिक खेलों के आयोजन से प्रदेश में खेलों का सकारात्मक माहौल बनाया है। खिलाड़ियों को उच्च स्तरीय प्रशिक्षण देकर उनकी प्रतिभाओं को अब सरकार तराशेगी, यानी सरकार जो बढ़िया टैलेंटेड है उन पर सरकार निवेश करेगी और उन्हें राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर लेके जाएगी। राजस्थान सरकार निरंतर खेल और खिलाड़ियों के प्रोत्साहन दे रही है। इसी दिशा में आउट ऑफ टर्न नियुक्ति, सरकारी नौकरियों में आरक्षण, अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा पदक विजेता खिलाड़ियों के लिए पुरस्कार राशि में बढ़ोतरी है जो की गई है। इस प्रकार का ये जो राजीव गांधी ग्रामीण व शहरी ओलंपिक है उस पर मुख्यमंत्री जी का स्टेटमेंट रहा साथियों। अब दे रखा है साथियों जो प्रतियोगिता परीक्षा में आपसे पूछा जाएगा उस पर बात करते हैं। जोधपुर मुख्यमंत्री ने जय नारायण व्यास स्मृति टाउन हॉल का लोकार्पण है जो किया है। जयपुर का रविंद्र मंच मल्टी कल्चरल सेंटर के रूप में विकसित होगा। मुख्यमंत्री श्री गहलोत ने नृत्य, नाटक एवं संगीत कला को प्रोत्साहन देने के लिए जयपुर के रविंद्र मंच को मल्टी कल्चरल सेंटर के रूप में विकसित करने की घोषणा की। श्री गहलोत रविवार को जोधपुर में श्री नारायण व्यास स्मृति भवन टाउन हॉल के लोकार्पण और सम्मान समारोह को संबोधित कर रहे थे, तब इन्होंने घोषणा की। गहलोत ने कहा कि 11.5 करोड़ की लागत से नवनिर्मित 60 साल पुराने टाउन हॉल के द्वारा 100 रोगी व्यास की स्मृतियों के संरक्षण के साथ साथ कलाकारों को अपनी कला प्रदर्शन के लिए यह यहाँ पर एक उपयुक्त वातावरण भी मिल सकेगा। राज्य सरकार प्रदेश की लोक कलाकारों को संरक्षण एवं कलाकारों को प्रोत्साहित है जो कर रही है, इस प्रकार का इसमें स्टेटमेंट है। कोरोना महामारी के दौरान कलाकारों को आर्थिक संबल उपलब्ध करवाया गया। राजस्थान सरकार ने कलाकार कल्याण राहत कोष के लिए 100 करोड़ रुपए आवंटित किए हैं। साथियों ये इंपॉर्टेंट रहेगा, पूछा जा सकता है कि राजस्थान सरकार ने कलाकार कल्याण कोष के लिए कितने बजट का प्रावधान किया, तो 100 करोड़ रुपए का रहेगा। कितने का रहेगा? 100 करोड़ का बजट का प्रावधान है जो राजस्थान सरकार ने किसके लिए किया है, जो कलाकार कल्याण कोष है उसके लिए प्रावधान है जो किया है। जयपुर का रविंद्र मंच मल्टी कल्चरल सेंटर के रूप में विकसित होगा। इसके अलावा मुख्यमंत्री जी ने जो जय नारायण व्यास स्मृति टाउन हॉल है उसका लोकार्पण किया, उसकी लागत है जो 11.5 करोड़ रुपए बताई गई थी साथियों। इसके अलावा देखते हैं कि और कौन सी मुख्य हेडलाइंस थी कि चित्तौड़, बेंगू और गगरार के कॉलेजों में नए संकाय और विषय। इस पर बात करेंगे। चित्तौड़ जिले के राजकीय महाविद्यालय बेंगू में स्नातक स्तर पर अब स्नातक स्तर पर अब विद्यार्थी वाणिज्य संकाय तथा कला संकाय में चित्रकला और संस्कृत विषय की भी पढ़ाई कर सकेंगे, यानी नए विषय है जो कॉलेज में आ गए हैं। राजकीय महाविद्यालय गंगरार को इतिहास विषय के साथ स्नातकोत्तर स्तर पर क्रमोन्नत किया जाएगा। मुख्यमंत्री श्री गहलोत ने इस आशय के प्रस्ताव को है जो मंजूरी दे दी है। इसके अलावा गहलोत की स्वीकृति से राजकीय महाविद्यालय बेंगू में पांच तथा राजकीय महाविद्यालय गंगरार में दो नए पदों का है जो सर्जन किया जाएगा। इसके अलावा सीकर कर्माबाई महिला आईटीआई का नाम है जो परिवर्तित, सीकर कर्माबाई महिला आईटीआई का नाम है परिवर्तित किया गया। इस पर अपने बात करेंगे साथियों। इसमें दे रखा है सीकर जिले के लक्ष्मण स्थित कर्माबाई महिला राजकीय औद्योगिक परीक्षण संस्थान का नाम है जो परिवर्तित कर दिया गया है। अब इस संस्थान का नाम कर्माबाई राजकीय औद्योगिक संस्थान परीक्षण संस्थान है लक्ष्मणगढ़ रहेगा। ये बेसिक थोड़ी जानकारी थी साथियों। तो साथियों इंपॉर्टेंट क्या रहा, जयपुर का रविंद्र मंच है जो मल्टीकल्चरल सेंटर के रूप में विकसित होगा, मुख्यमंत्री जी ने इसकी घोषणा की। साथ ही जोधपुर में जय नारायण व्यास स्मृति टाउन हॉल का लोकार्पण किया, इसकी लागत है जो 11.5 करोड़ आई। इसके अलावा कलाकार कल्याण कोष के लिए जो बजट है वो 100 करोड़ का है, ये भी मुख्यमंत्री जी ने स्टेटमेंट दिया। इसके अलावा महात्मा गांधी विद्यालय है जो परिवर्तित किए जा रहे हैं, महात्मा गांधी अंग्रेजी माध्यम में परिवर्तित किए जा रहे हैं, जो साधारण विद्यालय है। सरकार अंग्रेजी माध्यम से शिक्षा को बढ़ावा दे रही है कि उनका उद्देश्य है कि प्रत्येक बच्चे को अंग्रेजी के माध्यम से भी शिक्षा मिले। इसके अलावा राज्य में एमएनएसटी योजना की अवधि बढ़ा दी गई है। इसके अलावा ये जोधपुर ग्रामीण में जो सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र अब सैटेलाइट चिकित्सालय में क्रमोन्नत होगा। इसके अलावा पर्यटन को लेकर मुख्यमंत्री जी का ट्वीट था, तो यहाँ से प्रश्न बन सकता है साथियों। और जो मुख्यमंत्री जी ने पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना के लिए सेंटर सरकार से मांग की है कि वो इस पर जल्द फैसला ले। तो साथियों ये 4 सितंबर 2023 का Sujas bulletin था और इससे जुड़े जो महत्वपूर्ण तथ्य थे उस पर अपने बात की कि सरकार का क्या स्टेटमेंट रहा, वो बातें शेयर की। तो साथियों आपको यह सेशन कैसा लगा इसके बारे में आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से राय जरूर दीजिएगा। लगातार ये अगस्त माह से Sujas bulletin मेरे द्वारा आपके लिए ले, मैं आपके लिए लेकर आ रहा हूं। कैसा लग रहा है, लगातार पढ़ने से आपको क्या फायदा हुआ, वो भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक व सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद साथियों।